हमारी gut health हमारे ब्रेन फंक्शनिंग के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, क्यों ये दोनों आपस में इंटर रिलेटेड हैं, आज हम वो देखेंगे, वो समझेंगे। हाय, मेरा नाम ऋचा जैन है। Welcome back to our channel Kids Developmental activities. So सबसे पहले हम बात करेंगे ट्री। हम सबने पेड़ देखा है, ऊपर ग्रीनरी है, फ्लावर्स हैं, फ्रूट्स हैं, और नीचे क्या होती हैं, उसकी रूट्स होती हैं। सोयल के नीचे, मिट्टी के नीचे उसकी रूट्स होती हैं। रूट्स में पानी देना, फर्टिलाइजर देना, उसकी प्रॉपर केयर करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि वो ट्री ग्रो करे और उस पे ज्यादा से ज्यादा फ्लावर्स लगे, ज्यादा से ज्यादा फ्रूट्स लगे। ठीक है, this is the tree chemistry. ये ट्री ऐसे ही फ्लरिश करता है। Same with our body and mind. ठीक है, it's like a tree. हम लोग क्या देखते हैं कि बच्चे को मेंटल इश्यूज हैं, डिसेबिलिटीज हैं, या उसको प्रॉब्लम्स आ रही हैं फिजिकल डेवलपमेंट में, डिलेड माइलस्टोन्स हैं। तो what happens, हम वो फीचर्स देखते हैं, but what is the root cause, उसका रूट कॉज क्या है। ठीक है, तो हमने देख लिया कि उसकी फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं है, the tree is not flourishing, fruits नहीं है, फ्लावर्स नहीं है, but where are the roots? Roots are gut. ठीक है, तो वो रूट्स पे भी हमें इक्वली काम करना है ताकि उसमें ज्यादा फ्रूट्स आए, ज्यादा फ्लावर्स आए। ठीक है, तो I hope this is clear यहां तक। gut health और गट से नीचे क्या होता है हमारा bowel movement. Bowel movement is कि कैसा पॉटी पू पू करा हमने। तो this is the main crux, your stool, your gut health. ठीक है, अगर आपकी gut health अच्छी होगी तो आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अच्छा होगा, और आपकी जो पॉटी साइकिल है और पॉटी की जो आ, अगर मैं बात करूं, ज्यादा वाटरी नहीं होगी, कॉन्स्टिपेटेड नहीं होगा, हार्ड स्टूल पास नहीं होगा, that is a normal stool and बड़ा ही अच्छे से रिलीज होगा और you will feel good about it. Yes, it's a healthy bowel movement. अगर वहां पर इश्यूज हैं तो गट इश्यूज हैं, गट इश्यूज हैं तो ब्रेन इश्यूज हैं। तो this is the connection. लेकिन अब हम इसको समझेंगे ये कैसे है। ठीक है, हमारे गट में अराउंड हंड्रेड बिलियन न्यूरॉन्स बनते हैं। ठीक है, जो कि हमारे गट में न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं और जो जरूरी होते हैं किस चीज के लिए, आ, बच्चों की नहीं हमारी भी। अगर हमारा gut health अच्छा है तो हमारा focus अच्छा होगा, लर्निंग अच्छी होगी, मेमोरी अच्छी होगी, response time, gross motor, fine motor, ये सब चीजें अच्छी रहेंगी। तो जो पेट में, हमारे गट में न्यूरॉन्स बन रहे हैं, न्यूरोट्रांसमीटर्स बन रहे हैं, उन पे हमारी mental and physical performance depend करती है। अब इस पे हम डिटेल में बात करेंगे। देखिए, uh, एक और एग्जांपल से समझते हैं। अब किसी को डाइजेस्टिव इश्यूज हैं, एक्जिमा, स्किन uh, में कोई प्रॉब्लम है, एलर्जीज हैं, एस्थमा का इश्यू है, इम्यून सिस्टम वीक है, तो what happen, हम हर चीज के लिए, या फिर learning disability है, हम हर चीज के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट सोचते हैं। डाइजेस्टिव इशू है तो हाई फाइब्रस डाइट लेंगे हम, उसके लिए आ, कुछ एक मेडिसिन भी लेते हैं अगर ज्यादा constipation है तो वो चीज हम लोग करते हैं। एलर्जीज हैं तो हम स्किन ट्रीटमेंट लेंगे, मेमोरी का इशू है तो हम लोग uh, उससे रिलेटेड कोई सप्लीमेंट्स लेंगे या मेडिसिन लेंगे। इम्यून सिस्टम वीक है तो उसके अकॉर्डिंग। बट अगर हम बात करें ये सभी इनमें से कोई भी इश्यूज हैं तो आप मान के चलिए ब्रेन हेल्थ में इश्यूज होंगे। ब्रेन हेल्थ में इश्यूज होंगे तो इमोशनल रेगुलेशन के इश्यूज होंगे, अटेंशन लर्निंग के इश्यूज होंगे। और इन सब का जो आ, अगर मैं बात करूं क्रक्स है कि बायोकेमिकल, जो बायोकेमिकल इम्बैलेंस होगा गट में, अगर इनमें से कोई भी इश्यूज हैं that means it is understandable कि गट में बायोकेमिकल्स का इम्बैलेंस है जिसकी वजह से ये सारे इश्यूज आ रहे हैं। तो कई कई बार क्या होता है, हम learning disability है, ट्यूटरिंग करा ली, थेरेपीज करा ली, बट उससे कुछ इंप्रूवमेंट हुआ, ज्यादा अच्छे से उसका असर नहीं मिल पाया, तो we should check for our gut microbiome, मतलब जो गट में इम्बैलेंस है बायो बायोकेमिकल्स का, उसकी वजह से भी इशू, उसकी वजह से इश्यूज आ रहे हैं। ठीक है, अब मैं इतना सारा बोल रही हूं तो क्या ये साइंटिफिकली प्रूवन है? यस yes, अगर मैं बात करूं, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, आप गूगल कर सकते हैं, Doctor Natasha, creator of gut and psychological psychology syndrome protocol, Doctor Natasha gut and psychology syndrome protocol, जो कि नाइनटीन एटी में उन्होंने ये रिसर्च कंडक्ट की थी। तो उनके अकॉर्डिंग, उस रिसर्च के according A D H D, autism, learning disability में मैक्सिमम केसेस में bad gut health, gut health issues रहते हैं, जिसकी वजह से ब्रेन में फंक्शनिंग में इंपेयरमेंट रहती है, उसमें इश्यूज रहते हैं। तो उनकी फाइंडिंग में दो चीजें थी, ठीक है, डॉक्टर नताशा ने दो चीजें बताई हमें। सबसे पहला, जो बैड बैक्टीरिया, अगर हमारी gut health अच्छी नहीं है, वहां पर बैड बैक्टीरिया है, गुड बैक्टीरिया नहीं है, तो जो टॉक्सिन्स हैं वो हमारी ब्लड में रिलीज हो जाते हैं। ब्लड में रिलीज होके जो ब्लड एंड ब्रेन बैरियर है उससे वो ब्रेन में जाते हैं, ब्रेन में एब्जॉर्ब होते हैं और ब्रेन केमिस्ट्री को चेंज कर देते हैं, जिससे ब्रेन फंक्शनिंग हैम्पर होती है। The second thing, क्योंकि हमारा गट जो है बहुत सारे न्यूरोट्रांसमीटर को मैन्युफैक्चर करता है, प्रोड्यूस करता है, ठीक है, तो हमारा जब माइक्रोबायोम, gut health, गट में जो बायोकेमिकल्स हैं वो इम्बैलेंस होंगे तो वो जो गुड न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं उनकी प्रोडक्शन नहीं होंगी, जिनकी वजह से इश्यूज आएंगे। तो these are the two findings, ठीक है। अब हम बात करते हैं मेन मुद्दे पे कि कौन कौन से न्यूरोट्रांसमीटर हैं जो ब्रेन हेल्थ को सपोर्ट करते हैं। मैंने बहुत सारी वीडियोस में आपके साथ शेयर किया है। The number one and the top, अगर मैं बात करूं neurotransmitter, that is serotonine. Serotonine को हम लोग सनशाइन न्यूरोट्रांसमीटर भी कहते हैं। Serotonine is feeling good, मतलब आपको वो न्यूरोट्रांसमीटर फील गुड की mood stabilizer, it's a mood stabilizer, you feel happy about it. तो uh, वो serotonine का काम है। अगर serotonine कम है तो एंग्जाइटी ज्यादा रहेगा, स्ट्रेस ज्यादा रहेगा, आपके मूड स्विंग्स बहुत ज्यादा रहेंगे। और इसके साथ साथ serotonine अगर कम है, <clears throat> गट कम प्रोड्यूस कर रहा है, तो what will happen, हमारी जो प्रोसेसिंग स्पीड है कि जो इनपुट डाटा हमें मिल रहा है उसको हम कैसे प्रोसेस करें, वो स्पीड, रिस्पॉन्स स्पीड, ये सब uh, हमारी जो है खराब हो जाती है, उस पर इफेक्ट पड़ता है। हमारी मेमोरी पे, हमारी मेमोरी इतनी अच्छी नहीं रहेगी, हमारा मूड स्विंग ज्यादा रहेंगे, स्लीप साइकिल डिस्टर्ब रहेगी। तो इन सब चीजों के लिए serotonine बहुत जरूरी है। The second main neurotransmitter is dopamine. Dopamine क्या होता है? That is a reward chemical, जिससे आपको कुछ करने की इच्छा होती है, you feel like working, ठीक है। अगर dopamine कम है तो हम टास्क को परफॉर्म नहीं करना चाहेंगे, वो रिवॉर्ड वाली फीलिंग नहीं आएगी और हम चीजों की तरफ अटेंशन नहीं देंगे। इसको अगर मैं बात करूं, dopamine बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग के लिए। अगर dopamine कम है तो हमारी एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग गड़बड़ा जाएगी। साथ ही साथ हमारे मोटर कंट्रोल, मोटिवेशन और आ, अगर मैं बात करूं फीलिंग ऑफ प्लेजर, कि हमें खुशी मिले कुछ करके, जब मुझे कुछ करके खुशी नहीं मिलेगी तो why should I do it, तो वो सब फैक्टर्स आ जाते हैं जब dopamine प्रोड्यूस नहीं होता या वहां पर गड़बड़ होती है। और मोस्टली केसेस में अगर मैं बात करूं A D H D और learning disabilities में dopamine प्रोडक्शन में इश्यूज होते हैं, ठीक है। तो this is the second neurotransmitter. The third neurotransmitter अगर हम बात करें that is gaba. मैंने बहुत सारी वीडियोस में gaba पे भी बात की है। That is an anti stress neurotransmitter, जिससे depression, एंजाइटी और स्ट्रेस को रिड्यूस करते हैं हम लोग। लेकिन अगर gaba की प्रोडक्शन कम होगी तो what will happen, stress, anxiety, emotional dysregulation, mood swings and sleep cycle में इश्यूज आ जाएंगे और focus और अटेंशन uh, कम हो जाएगी। So this is the third neurotransmitter. The fourth neurotransmitter that is glutamate.
glutamate अगर मैं बात करूं, glutamate की प्रोडक्शन अगर कम है या उसमें इश्यूज हैं तो लर्निंग डिसेबिलिटीज होंगी और डिलेड फिजिकल डेवलपमेंट होगी। Glutamate is a very important component. अगर हम बात करें उसकी प्रोडक्शन को हमें ठीक करना है, this is one one of the most important factor, क्योंकि मैंने इस पे बहुत चर्चा नहीं की है, आ, बात नहीं की है। glutamate को अगर हमें प्रोडक्शन को अच्छा करना है तो जो आ, हमारे इंटेक में चीजें हैं, ठीक है, जिनमें फ्रू फ्री glutamate हो, वो हमें या तो बंद करनी होगी या कम करनी होगी। तो glutamate को हमें डाइटरी इंटेक में कम करना है ताकि गट में वो ज्यादा बने। और glutamate किन चीजों में ज्यादा होता है? Gluten products, casein products and processed food. तो ये तीनों चीजें glutamate में हाई होती हैं, जिससे हमारे गट में उसकी प्रोडक्शन नहीं होती, तो हमें इसे कंट्रोल मतलब कम करना है डाइटरी इंटेक या फिर बंद करना है, ठीक है। तो glutamate हमारा सही हो जाएगा, जो न्यूरोट्रांसमीटर है उसका प्रोडक्शन बेहतर होगा। तो ये चारों न्यूरोट्रांसमीटर आपने देखा कितना इंपॉर्टेंट है हमारी ओवरऑल फंक्शनिंग में, मेंटल एंड फिजिकल फंक्शनिंग में। तो अगर गट में इश्यूज हैं, गट बायोकेमिकल डिस्टर्ब्ड हैं, तो इन सब न्यूरोट्रांसमीटर्स में इशू आएंगे, इन सब न्यूरोट्रांसमीटर्स में इशू आएंगे तो ब्रेन फंक्शनिंग इंपेयर्ड होगी। तो हमें कहाँ वर्क करना है? gut health पे, कि हमारी gut health अच्छी हो। अब मेजर क्वेश्चन, gut health कैसे अच्छी करें यार, this is one of the major question. तो gut health पे आप कैसे काम कर सकते हैं, उस पे मैंने वीडियोस बनाई हैं। I have made videos on the dietary intake कि फुल डे डाइट मैं अपने बेटे को क्या देती हूँ। The second video I made seven top foods जो हमें देने चाहिए बच्चों को for their better mental health, and five worst food भी मैंने शेयर किए थे जिनसे ये न्यूरोट्रांसमीटर में इश्यूज आते हैं। And then I have shared a video on gut and brain axis, कि हम गट और ब्रेन एक्सिस, ये जो कनेक्शन है, this is the whole connection, ये कैसे कनेक्टेड है और कैसे उसमें हम लोग काम कर सकते हैं। Because एक कहते हैं ना, this is the receptor, this is the sender, this is the receptor, लेकिन बीच में जो वायरिंग है उस पर भी हमें काम करना जरूरी है। अगर वायरिंग में इशू है, चैनल में इशू है, तो वो कम्युनिकेशन नहीं जाएगा, तो वो कैसे करना है, and that is vagus nerve. तो देखिए पूरा gut Miçrobiome मैंने आपको समझाया, साथ ही साथ हमने बात की कि इन सब चीजों पे भी हमें काम करना है, recipient, receiver, sender and the channel. तो वो सब डिटेल्ड वीडियोस आप मेरे चैनल पर प्ले लिस्ट में जाके gut health and diet folder है, वहां पर आप जाकर देख सकते हैं। एंड गट ब्रेन एक्सेस की और सेवन टॉप फूड्स और फाइव वर्स्ट फूड्स का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, but for a better understanding please go through the whole folder, तो आपको सभी चीजें अच्छे से समझ में आएंगी। I hope this is a very useful information for you all और आपको समझ में आया होगा जो मैसेज मैं आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। So hopefully this will help you in your child success, कि आपको समझ में आए कि बच्चों को कैसे मैनेज करना है, उनके सिम्टम्स को कैसे मैनेज करना है। So if you like this video, keep liking, keep sharing, keep subscribing. Thank you so much.